ACL surgery के कितने दिन बाद आप नॉर्मल वॉकिंग कर सकते हैं दोस्तों? मेरा नाम Dr Manu Bora, मैं एक ऑर्थोपेडिक सर्जन और ACL Expert हूँ, team ortho sport, Gurgaon, Bombay, Bangalore. तो दोस्तों, आपने सुना होगा कि ACL की जो सर्जरी होती है उसके अंदर ACL repair होता है, मतलब जो ओरिजिनल ACL है उसी को रिपेयर करके हमने फाइबर टेप इंटरनल ब्रेस लगा दिया। ACL reconstruction होता है जिसके अंदर हमने नया ACL बनाया है आपके हैमस्ट्रिंग टेंडन से और उसको हमने बचा के रखा है फाइबर टेप इंटरनल ब्रेस के साथ। सो आखिर इस सर्जरी के अंदर नॉर्मल वॉकिंग कब चालू होती है? तो दोस्तों, नॉर्मल वॉकिंग करने के लिए आपको दो चीज़ें चाहिए। पहली कि जो आपकी जो मसल की स्ट्रेंथ है वो अच्छी होनी चाहिए, मतलब जो थाई मसल है वो अच्छी होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। दूसरी कि आपका जो नी का बेंडिंग है वो कंप्लीट होनी चाहिए। सो अगर ये दोनों चीज़ें हैं तो आप बिल्कुल नॉर्मली वॉक करेंगे और कोई आपको देख के पहचान नहीं पाएगा कि आपकी ACL surgery हो रखी है। जब हम कन्वेंशनल मेथड से ACL surgery करते हैं तो जो हैमस्ट्रिंग टेंडन होता है उसको 45 डेज़ तक लग जाते हैं बोन से चिपकने में और 6 मंथ्स तक वो वीक रहता है। इसी के कारण उसमें इनिशियल डेज़ में आपको वॉकर दिया जाता है और आपको पैर में ब्रेस लगाया जाता है। इन दो चीज़ों की वजह से वॉकर और ब्रेस और लिमिटेड आपकी नी बेंडिंग करा रहे हैं 10 डिग्री 20 डिग्री, इस वजह से आपके घुटने थोड़े जाम हो जाते हैं और आपकी मांसपेशियां पतली पड़ने लगती है। सो नॉर्मल वॉकिंग करने में लगभग डेढ़ से दो महीना लग जाता है, क्योंकि पहले आपका ब्रेस हटेगा, जब तक ब्रेस है तब तक तो आपकी वॉकिंग नॉर्मल नहीं है। थ्री टू फोर वीक्स में जब ब्रेस हटेगा तब आपका थोड़ा घुटना नॉर्मली वॉक करने लगेगा और तब तक आपका वॉकर भी हट जाएगा। उसके बाद आपको पंद्रह बीस दिन और लगेंगे नॉर्मल वॉक करने में। सो डेढ़ से दो महीने का टाइम रहता है जब इंसान नॉर्मली वॉक कर पाता है, अगर आप एक्सरसाइजेज ढंग से कर रहे हैं तो। अब मैं बात करूँ ACL repair with fibre tape internal brace या फिर ACL reconstruction with fibre tape internal brace. So दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, रिपेयर या रिकंस्ट्रक्शन दोनों ही छः महीने तक कमज़ोर रहेंगे बॉडी के अंदर, उसको टाइम लगेगा हील होने में। So instead of giving, instead of कि मैं बाहर एक बड़ा ब्रेस दूँ, हम लोग क्या करते हैं, फाइबर टेप का इंटरनल ब्रेस आपके ACL के अराउंड बना देते हैं। अब ये जो फाइबर टेप है दोस्तों, ये वही मटेरियल है जो हर सर्जरी में यूज़ होता है। जब नॉर्मल सर्जरी होती है, स्क्रू सर्जरी, उसके अंदर भी जो फीमर में जो बटन लगता है, बटन और ग्राफ्ट के बीच में जो लूप है वो फाइबर का होता है। तो फाइबर टेप उसी मटेरियल का है, फाइबर का, ये किसी और मटेरियल का नहीं है। तो जब सर्जरी में हम जब आपके नए ligament को जब रिपेयर या रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, उसको फाइबर टेप से अंदर ही ब्रेस बनाए जाते हैं, फाइबर टेप इंटरनल ब्रेस, तो उसमें अब एक्सेसिव स्ट्रेन नहीं पड़ता है। इसी की वजह से हमें बाहर ब्रेस पहनने की ज़रूरत नहीं है और हमें वॉकर की भी ज़रूरत नहीं है। सो, अगर मैंने आपका ACL repair with fibre tape internal brace किया है तो क्योंकि इंटरनल ब्रेस अंदर है तो मेरे को बाहर ब्रेस देने की ज़रूरत नहीं। मैं पहले दिन से ही आपका घुटना है हंड्रेड डिग्री तक बैंड करा देंगे और आपको चलते समय वॉकर की भी ज़रूरत नहीं, आप पूरा वजन देके पहले दिन से चल सकते हैं। फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ में लगभग लगभग कंप्लीट घुटना बैंड हो जाता है और क्योंकि आप पहले दिन से ही नॉर्मली चल रहे हैं without any support and without any brace, so आपकी जो नॉर्मल वॉक है वो बहुत जल्दी रिज्यूम होती है, क्योंकि आपकी मसल्स डीजनरेट नहीं हुई और आपके घुटने जाम नहीं हुए। सो फिफ्टीन डेज़ के अंदर पेशेंट आराम से नॉर्मली वॉक कर सकता है without any limp, without any pain, fibre tape internal brace surgery के बाद।
अगर इसके बारे में आपको और भी जानकारी चाहिए तो आप मेरे बाकी वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको मेरे से पर्सनली बात करनी है तो आप हमें अपनी एम आर आई WhatsApp कीजिए और उसकी डिटेल में मैं स्टडी करके बताऊंगा कि सबसे अच्छा इलाज क्या रहेगा आपके लिए। हम रखें आपका ख्याल।